इक्वल वेक्टर्स क्या होते हैं? याद रखिएगा दो वेक्टर्स अगर मैं उनको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ A और B से वो उस वक्ट एक्वल होंगे जब उनका मकनिटूड भी सेम होगा और उनकी डिरेक्शन भी सेम होगा तो एक बात रिक्वल कर लीजेगा जो मैंने पहले लेक्टर में आपको बताईही थी वेक्टर और स्केलर की डिरेफिनेशन के वक्टर्स में आप देख सकते हैं, अगर दोनों के same magnitude हैं, यानि दोनों की lens सेम हैं, और दोनों की direction सेम हैं, तो यह दोनों equal vector के लाएंगे, यानि मैं vector A को is equal to लिखूंगा vector B के, ठीक है, अब यह जो बात हमने साथ में लिखी हुई है, कि without considering their initial point, इसका मतलब यह है, कि अगर मैं यहाँ पर graph बना देता हूं, तो आप देख सकते हैं, कि ग्राफ के साबसाब अगर यह X axis है, और यह Y axis है, तो ग्राफ के इसाब से, वेक्टर A का जो initial point है, और वेक्टर B का जो initial point है, वो मुक्तलिफ जगह पर हैं, इसकी जो X value है, और इसकी जो Y value है, compare to जो B vector है, उसकी जो X value या उसक equal vector कहलाते हैं इसी तरीके से जो अगली definition है हमारे पास वो है negative of a vector याद रखेगा मैंने इस वक्त negative of a vector लिखा हुआ है मैंने यहाँ पर negative vector नहीं लिखा तो याद रखेगा कोई भी vector negative नहीं होता यह अच्छी तरह जहन में बिठा लीजेगा आम तरह पर student यह बोलते हुए नजर आते हैं कि negative vector जी नहीं किसी vector को negative बनाया जाता है इस बात का मतलब क्या है इस बात का मतलब मैं आपको भी समझा रहेता हूँ देखिए इसको graphically आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि first करें कि हमारे पास एक vector है इसको मैं आपर draw कर रहा हूँ यह रहा वो vector ठीक है और इसको मैं कहा रहा हूँ vector A कहा रहा हूँ अगर मैं इस vector को बिल्कुल rotate कर दूँ 180 degree rotate कर दूँ मतलब बिल्कुल ऐसे घूमा के बना दूँ तो जहां पे head था वहां पे tail आ गया और जहां पे tail था वहां पे क्या आ गया head आ गया तो अब इस vector को मैं लिखूँँगा A ही लिखूँगा लेकिन इस से पहले मैं क्या करूँगा एक negative sign लगा दूँगा यह मतलब होता है किसी vector को negative बनाना तो प्लीज जाद रखिएगा को vector negative नहीं होता तो उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि हमने उसको घूमाते है 180 डिग्री तो आप यह इसको ऐसे समय लिजेगा पहले definition मैंने इसके ऐसे कर दिये कि एक vector जिसको हम rotate करते हैं कितना 180 डिग्री सही है तो वो क्या बन जाता है negative of vector बन जाता है तो यह definition यहाँ पर आपकी समझ में आ रही होगी कि मैंने क्या किया वह देखिए किसी vector को 180 डिग्री घूमा दिया ठीक है दूसी definition जो मैंने की हुई है वो मैंने यह की हुई है कि अगर एक vector को जो initial point है और एक terminal point है तो terminal point को initial point बना दीजे और initial point को terminal point बना दीजे तो यह भी negative of vector की definition है यह मैंने यहाँ पर लिखा हुए सारा negative of vector को हम represent ऐसे करते हैं कि हम एक negative sign लगा देते हैं उस vector से पहले ठीक है negative of vector से पहले तो अब देखिए A और जब मैंने यह इसको rotate किया तो मैंने minus A लगाया इस negative sign को अची तरह समझ लीजे मैंने यहाँ लिख दिया है कि यह negative sign जस बता रहा है opposite direction remember अपने खोपड़ी में यह बात अची तरह बिठा लीजे कि जो magnitude होता है किसी vector का वो हमेशा non negative या जिसको आप simply कह सकते हैं positive होता है तो magnitude positive quantity है किसी vector से पहले अगर minus sign लगा हुआ है तो वो minus sign किस चीज़ को represent कर रहा है class वो minus sign इस बात को represent कर रहा है कि actual vector को 180 degree हमने rotate कर दिया या उसी definition जो मैंने बताई है कि terminal को initial और initial को terminal point बना दिया